Okay, good evening everyone. हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है that is introduction to accounting. Now in the given chapter we will learn कि accounting होता क्या है, राइट? Accounting कैसे करते हैं एंड इसे क्या क्या फाइंड आउट करते हैं। तो अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं कि accounting क्या होता है, काफ़ी सारा टर्मिनोलॉजीज भी हम लोग को सीखना पड़ेगा, राइट? तो हम लोग धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले अगर मैं accounting की बात करूं तो सबसे पहले मेरे दिमाग में आता है कि accounting हम किस चीज़ का करेंगे, राइट? Accounting बेसिकली होता है हिसाब रखना, किसका? बिजनेस का, राइट? Now business में भी अलग अलग टाइप के एंटिटी होते हैं। अगर एक आदमी बिजनेस कर रहा है तो उसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोलेंगे, दो लोग या उससे ज़्यादा मिलके बिजनेस करे तो उसको पार्टनरशिप बोलेंगे, हज़ारों आदमी को इकट्ठा करके एक कंपनी बनाया गया तो वो कंपनी फॉर्म ऑफ एंटिटी हो गया, राइट? तो अलग अलग टाइप का बिजनेस एंटिटी होता है, उसके बारे में हम लोगों को बात नहीं करना है। बेसिकली accounting किसका किया जा रहा है? बिजनेस का किया जा रहा है, राइट? सो ये जो भी हम लोग accounting करते हैं, राइट, हम लोग बिजनेस का कर रहे हैं। Now accounting होता क्या है, समझ में आ गया किसका हो रहा है? बिजनेस। हम कोई भी चीज़ का ट्रेडिंग कर रहे हैं या कोई चीज़ का सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट? गुड्स एंड सर्विसेज हैं, एक्सचेंज ऑफ गुड्स या सर्विसेज, बदले में हमको पैसा मिलता है। हमने तुमको सामान बेचा, तुम हमको पैसा देगा, ये बिजनेस हो गया, राइट? Now business हमेशा प्रॉफिट मोटिव के लिए होता है। हम सौ में कहीं से खरीद के दो सौ में किसी को बेच रहे हैं, राइट? एनजीओज होता है वो not for profit making होता है। लेकिन जब हम बिजनेस की बात करेंगे, बिजनेस मतलब with intention of doing profit. So accounting में बेसिकली ये समझ में आ गया हम लोग किसका accounting करेंगे, बिजनेस। बिजनेस क्या होता है? अलग अलग टाइप के एंटिटी होते हैं, वो तो अलग बात है, बिजनेस किस चीज़ का कर रहे हैं, आइदर गुड्स का या सर्विस का। एक्सचेंज ऑफ गुड्स या सर्विस हो रहा है, बदले में पैसा मिल रहा है। इन शॉर्ट इतना ही समझो ना। जो भी एक्सचेंज ऑफ गुड्स सर्विसेज हो रहा है, आज हम ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इसमें मेरा काफ़ी सारा खर्चा लग रहा है, स्टाफ है, एसी चल रहा है, उसका इलेक्ट्रिसिटी है, इतना सारा आप Asset देख रहे हैं, ये कंप्यूटर है, प्रोजेक्टर है, इन सब का यूज़ कर रहे हैं, तो उसको अपन डेप्रिसिएशन बोलते हैं। तो ये सारा टर्मिनोलॉजीज भी धीरे धीरे हम लोग सीखेंगे। सो accounting बेसिकली हम लोग बिजनेस का करते हैं, राइट? बिजनेस का करते हैं एंड अल्टीमेटली हमारा ऑब्जेक्टिव क्या निकालना, प्रॉफिट। क्लियर? तो धीरे धीरे जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। सो accounting से रिलेटेड हमने काफ़ी सारी बातें कर ली। बिजनेस का करते हैं, बिजनेस का भी अलग अलग टाइप का एंटिटी होता है depending upon the number of persons involve.
राइट। बिजनेस क्या होता है? Exchange of goods services for a consideration, right. And इसमें प्रॉफिट मोटिव होता है, वही प्रॉफिट को हमको निकालना है। सो, इसको अगर हम शॉर्ट में लिखें तो कैसे लिखेंगे? Accounting is basically recording of transactions and events. Now ये Transactions क्या होता है मैंने बताया ना अभी, exchange of goods services for a consideration, exchange of goods service for a consideration, right. तो इन्हीं सब एक्सचेंज को हमको रिकॉर्ड करना है, right. By the word recording means inflow outflow. Basically आपने कितना खरीदा, कितना बेचा, कितना पैसा आया, कितना बाकी है, दैट इन सब चीज का हिसाब रखना। क्लियर? सो रिकॉर्डिंग मतलब हिसाब रखना, Inflow Outflow क्या आया क्या गया, किस चीज का हिसाब रखना, गुड्स का, सर्विसेज का, कितना पैसा आया, कितना बाकी है, कितना जिससे गुड्स खरीदा है उसको कितना देना है, right. So recording of transaction, transaction का मतलब हो गया बिजनेस में जो डे टू डे एक्टिविटीज होती हैं। क्या एक्टिविटी होती है? Exchange of goods services for a consideration, right. Clear? तो इसको रिकॉर्ड करेंगे तो हमको क्या मालूम चल जाएगा, टोटल हमने कितना खरीदा, टोटल हमने कितना बेचा, कितना पैसा आ गया, राइट, कितना बाकी है, इन सब चीजों का हिसाब हमको मिल जाएगा। सो बेसिकली Accounting का मतलब हो गया recording of transaction and events. Events क्या होता है? Events होता है रिजल्ट्स ऑफ ट्रांजैक्शन। Events होता है रिजल्ट्स ऑफ ट्रांजैक्शन। ये जो आपने एक्सचेंज किया, राइट, मैं आपको सब सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, इसमें मैंने कितना कमाया, that is my profit. आपने 100 यूनिट खरीदा, उसमें से आपने 80 बेच दिया, तो एज अ रिजल्ट आपके पास 20 बच गया, Closing Stock. तो इन सब चीजों का भी रिकॉर्डिंग हम करते हैं, इसी को Events बोला जाता है, राइट। तो जितना भी आप डे टू डे एक्टिविटीज कर रहे हैं उसका अल्टीमेट आउटकम क्या है, those outcomes are also recorded, right. That is profit and closing stock are the two perfect example of events. तो कोई अगर आपको पूछेगा Accounting में क्या-क्या चीज का रिकॉर्डिंग होता है, Transactions का होता है जो डे टू डे एक्टिविटीज है, एंड इन सारे Transactions का जो रिजल्ट है जैसे कि प्रॉफिट, Closing Stock, उसको भी अपन रिकॉर्ड करते हैं। अगर आप लोग क्लास 12 का बुक उठा के देखेंगे तो उसमें लिखा हुआ है कि Events are not recorded. वहां पे Events का मीनिंग कुछ और होता है, बट here में event means results of various transaction. जितना भी Transactions हम कर रहे हैं, राइट, जितना भी Transactions हम कर रहे हैं, इन सब का आउटकम क्या है, what is the outcome, क्या हमने कमाया है, उसको कैलकुलेट करके रिकॉर्ड करना है। इतना स्टॉक बच गया, उसको कैलकुलेट करके रिकॉर्ड करना है। Is it fine? So accounting का मतलब हो गया रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग मीन्स हिसाब रखना, कितना आया कितना गया, गुड्स सर्विसेज, पैसा कितना उधार बाकी है, कितना देना है, कितना लेना है, इन सब चीज़ों का हिसाब रखना, राइट। सो Transactions भी रिकॉर्ड होते हैं, Events भी रिकॉर्ड होते हैं। ना रिकॉर्ड करके आप क्या करेंगे, आपने रिकॉर्ड कर लिया, राइट। सबसे पहला बात, हम वही Transactions रिकॉर्ड करेंगे which have occurred in an accounting period. Only those activities will be recorded which have occurred in an accounting period. Now ये Accounting Period क्या होता है? जैसे आपका स्कूल वगैरह में एग्जाम होता है ना, चार ठो चैप्टर पढ़ाया, फिर आपका एक ठो क्लास टेस्ट ले लिया, फिर दो चैप्टर और पढ़ाया, मिड टर्म ले लिया, राइट, फिर प्री बोर्ड ले लिया, फिर फाइनल एग्जाम लिया, राइट। तो वैसे बिजनेस में भी आप हिसाब रख रहे हैं, तो आपने कितना खरीदा कितना बेचा इस टाइम पीरियड में बताइए। जब तक ये टाइम पीरियड नहीं रहेगा ना, तो अब तक आप प्रॉफिट नहीं निकाल पाएंगे। गुड्स खरीद रहे खरीद रहे खरीद रहे, बेच रहे बेच रहे बेच रहे। I have to fix a time frame for which I am measuring the performance, for which I am calculating the profit, right. तो वो Accounting Period जनरली 12 महीने का होता है, 12 months, right. So transactions and events record करेंगे। कौन कौन सा ट्रांजैक्शन? जिंदगी भर का नहीं, एक गिवन Accounting Period का। Only those activities will be recorded which have occurred in an accounting period. तो जिस पीरियड का हमको परफॉर्मेंस निकालने बोलेगा, उस पीरियड में जो जो ट्रांजैक्शन Events हुआ है उसी को रिकॉर्ड करना है, राइट। Now record करके आप क्या करेंगे? What I will do, calculate profit for the accounting period and ascertain net worth. मतलब कितना जमीन जायदाद है आपके पास। आज हम खरीदते हैं तो उससे हम क्या करते हैं, या तो हम खर्चा करके पूरा पैसा खत्म कर देंगे, या हम कोई Asset करेंगे, एफडी बनाएंगे, गाड़ी खरीदेंगे, बंगला खरीदेंगे। तो ये नेटवर्थ पूछ रहा है आपका, right. Slowly slowly we will move. तो सबसे पहले accounting का मतलब होता है recording of transactions and events. Transactions का मतलब बता दिया। अच्छा, ये accounting हम लोग किसका कर रहे हैं? बिजनेस एंटिटी का कर रहे हैं। बिजनेस क्या होता है? जो लोग exchange of goods service for a consideration with a profit motive, ठीक है। अलग अलग टाइप का एंटिटी होता है। सोल प्रोप्राइटर में एक ओनर, पार्टनरशिप में दो या दो से ज्यादा, कंपनी में बहुत लोग का इन्वॉल्वमेंट होता है, राइट। इस तरीके से डिफरेंट टाइप ऑफ एंटिटी होती है, राइट। तो किसी भी फॉर्म में एंटिटी बिजनेस कर सकती है, अकेले भी कर सकती है, दो लोग मिलके भी कर सकते हैं, हजारों लोग मिलके भी कर सकते हैं, राइट। तो फॉर्म ऑफ एंटिटी से मतलब नहीं, अल्टीमेटली बिजनेस कर रहे हैं with a profit motive, right. So recording हो रहा है, हिसाब रख रहे हैं किस चीज का, गुड्स सर्विसेज का, कितना पैसा आया गया, इनका जो आउटकम्स है उसको भी हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, profit, closing stock, right, events. कौन कौन सा Transactions को रिकॉर्ड करना है जो इस साल का है, बारह महीने का है, एक टाइम फ्रेम फिक्स करते हैं, पूरा इंडस्ट्री इसको फॉलो करता है। तो basically it is an assumption which I have taken, ये एक तरह का अजम्पशन हो गया ना, ये हमारा अजम्पशन है। कोई बोल सकता है सर छह महीने का भी तो हो सकता है, आप छह छह महीने का परफॉर्मेंस निकाले, बारह महीने का क्यों निकाले, सारा लोग यही करता है, अजम्पशन है ये, राइट। अब अल्टीमेटली आपको इस साल का टोटल गुड्स परचेज मालूम चल गया, टोटल सेल मालूम चल गया, टोटल आपका क्या क्या खर्चा है। खाली माल खरीदना बेचना नहीं होता है, सेल्समैन होगा, उसको सैलरी देंगे, उसको कमीशन देंगे, कहीं दुकान लगाएंगे उसका भाड़ा होगा, बिजली बिल होगा, अकाउंटेंट होगा जो हिसाब रख रहा है उसका सैलरी होगा, राइट, बिजली बिल है, कुछ कुछ Asset भी होगा उसका, उसको यूज कर रहे हैं तो उसका डेप्रिसिएशन आएगा, राइट। तो अल्टीमेटली आप रिकॉर्ड करने के बाद आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रॉफिट निकालना। प्रॉफिट कैसे आता है? इनकम माइनस एक्सपेंस, और कैसे आएगा, सिंपल है, राइट। तो इस साल का प्रॉफिट आ गया। Asset एंड नेटवर्थ मतलब आज के दिन, as on today, as on what are your assets, ठीक है, उसको नेटवर्थ बोलते हैं।
क्लियर? अब ये जो हमने निकाला है इसका क्या करेंगे? इसको हम लोग बोलते हैं accounting इंफॉर्मेशन। क्या बोलेंगे इसको? एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं, accounting इंफॉर्मेशन। ये हो गया डेटा, इसको बोलते हैं हम लोग डेटा, this is data, ठीक है। तो डेटा का पहले रिकॉर्डिंग हुआ एंड उस डेटा से हम लोग इंफॉर्मेशन बनाया, ठीक है। अभी जब भी कोई भी इंफॉर्मेशन आप जनरेट करते हो तो आप किसी के लिए करते हो, राइट। तो आप क्या करोगे इस इंफॉर्मेशन का? नेक्स्ट स्टेप is communicate. क्या करेंगे हम? Communicate accounting information to stake holders. ना कौन है ये Stake Holder? सबसे पहले ये Stake Holder में आएगा ओनर, जिसने इस धंधे में पैसा लगाया, मेहनत कर रहा है, वो तो ये देखेगा ना कि बिजनेस प्रॉफिटेबल है कि नहीं, ये बिजनेस मेरे को कमा के दे रहा है कि नहीं। हम ऐसी जगह नौकरी कर रहे हैं जहां मेरे को सैलरी ही नहीं मिलता, काम करोगे? नहीं करेगा कोई भी, राइट। गवर्नमेंट, जो भी आप कमाएंगे सरकार उस पर आपसे टैक्स लेगी, उस टैक्स वाले रुपए से सरकार आपको या आपके परिवार को फ्री मेडिकल रिलीफ प्रोवाइड करेगी, सड़क बना के देगी, डैम बना के देगी, राइट। आपका देश को फॉरेन कंट्री का से प्रोटेक्ट करेगी, right, army, defence, navy, right. इन सब चीजों में सरकार इस पैसे को खर्चा करती है। तो सरकार ये चाहेगी कि सभी लोग अपना ईमानदारी से टैक्स दें जिससे देश की तरक्की हो सके, डेवलपमेंट हो सके। इसके अलावा कंपनी के जो एम्प्लॉयज हैं वो भी इंटरेस्टेड होंगे ये इंफॉर्मेशन जानने के लिए, क्योंकि जितना कंपनी का प्रॉफिट ग्रो करेगा उनका सैलरी भी उसी हिसाब से ग्रो करेगा, राइट। लेंडर्स, कई बार क्या होता है अपना पैसा कम पड़ जाता है बिजनेस करने के लिए, राइट, तो लोग बाहर से बोरो करते हैं ना, जिससे भी बोरो किया आपने उसको आपको फिक्स्ड इंटरेस्ट देना पड़ेगा, राइट। तो वो बंदा तो चाहेगा ना कि आप सफिशिएंट प्रॉफिट कमाएं जिससे कि आप उसको इंटरेस्ट दे सकें। तो इसके अलावा और भी लोग हैं एक्सेट्रा, जो लोग इंटरेस्टेड हैं इन इंफॉर्मेशन को जानने के लिए। नाउ इस इंफॉर्मेशन को जान के लोग क्या करेगा, जैसे सप्लायर, सप्लायर कौन होता है? जो आपको उधार में गुड्स सप्लाई करता है। ही इज ऑल्सो इंटरेस्टेड कि हमने जो आपको उधार में जो गुड्स सप्लाई किया, आपने उस गुड्स का क्या किया, आपने बेचा, तो क्या आपको पैसे मिल गए? अगर मिल गए तो आपने मेरे को अभी तक क्यों नहीं दिया, राइट। वो एनालिसिस करेगा, इसको अपने बोलते हैं लिक्विडिटी एनालिसिस। क्या? तो ये इंफॉर्मेशन जब आप जनरेट कर लेंगे, जनरेट करने के बाद आप कम्युनिकेट कर दिया Stake Holders को। Now based on accounting information stake holders will decide whether they want to continue business relationship with us. जो भी रिश्ता है हमारा, राइट, ये मालिक क्या देखेगा, अगर ये बिजनेस प्रॉफिटेबल नहीं तो यहाँ से निकाल के कहीं और लगाएगा। गवर्नमेंट ये देखेगा कि आपने टैक्सेस सही से पेमेंट किया है कि नहीं। एम्प्लॉय ये देखेगा कि हमारा ग्रोथ के हिसाब से हमारा सैलरी इंक्रीमेंट हुआ है कि नहीं, हमको जॉब सिक्योरिटी है कि नहीं, कंपनी का फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट क्या है, राइट। Accounting कभी भी फ्यूचर के बारे में नहीं बताता, बीता हुआ कल में आपने क्या, कैसा आपका परफॉर्मेंस था उसको बताएगा। बच्चा भी एग्जाम देके आया है, बच्चा फेल हो गया वो बताएगा, बच्चा आगे क्या बन सकता है ये नहीं बताएगा, राइट। लेंडर, इनको सेफ्टी मिलती है कि कंपनी ने सफिशिएंट कमाया, उससे हमको इंटरेस्ट दे दिया। कल को मान लो कमाई कम है, इंटरेस्ट बहुत मुश्किल से दिया है कंपनी ने, तो आगे ये क्या, इसको खतरा मंडराता रहेगा। तो काफी सारा डिसीजंस होता है, राइट, जो based on these informations they take. So this is what we do in accounting. ये कंप्लीट, uh, प्रोसेस है। सबसे पहले आप ट्रांजैक्शन जो बिजनेस एक्टिविटीज हैं उसको रिकॉर्ड करेंगे, डे टू डे एक्टिविटीज जो भी है, रिकॉर्डिंग मतलब उसका हिसाब रखना, राइट। तो सारा बिजनेस एक्टिविटीज को आप रिकॉर्ड करेंगे, Events को भी रिकॉर्ड करेंगे, वही वाला रिकॉर्ड करेंगे जो इस साल का है। उसके बाद आप प्रॉफिट निकालेंगे, नेटवर्थ निकालेंगे। इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो प्रॉफिट निकाला जाता है इसको अपने पीएल अकाउंट से निकालते हैं और ये नेटवर्थ अपने बैलेंस शीट बनाते हैं, राइट। एक हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, एक हम लोग बैलेंस शीट बनाते हैं।
फिर जो भी इंफॉर्मेशन आएगा उसको कम्युनिकेट किया जाएगा Stake Holder को, एंड Stake Holder उसके बेसिस पर डिसाइड करेगा कि उसका हमारे साथ में बिजनेस का रिलेशनशिप हेल्दी है कि नहीं। अगर हेल्दी है तो वो और इंटरेस्टेड होगा, अगर हेल्दी नहीं है तो हमसे वो डिसएसोसिएट होने का कोशिश करेगा, राइट। समझ में आ गया ना? अब ये रिकॉर्डिंग हो गया, राइट। रिकॉर्डिंग करने के बाद अपने पीएल बैलेंस शीट बनाएंगे, तो इसका प्रोसेस समझना पड़ेगा, राइट। ऐसा तो नहीं है कि सपोज करो हमने एक एग्जांपल देता हूं, हमने परचेस किया गुड्स एक लाख में, सोल्ड गुड्स दो लाख में, और हमने कमीशन पेड बीस हजार। कोई हमको बता सकता है प्रॉफिट कितना? दो लाख में हमने बेचा इनकम, एक लाख में खरीदा, ये हमारा खर्चा है, और बीस हजार कमीशन भी हमारा खर्चा है। कितना आया? एट्टी थाउजेंड। ओरली आ गया, राइट। सीधा डायरेक्टली हमारा स्टेप थ्री आ गया, डायरेक्टली स्टेप थ्री आ गया। और ये अस्सी हजार हमारे बैंक में पड़ा हुआ है, नेटवर्थ भी आ गया कि हमारे पास बैंक बैलेंस है, राइट। बट ऐसा तो नहीं होता, हजारों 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 ट्रांजैक्शन होते हैं, कई लोगों से खरीदेंगे, कई लोगों को बेचेंगे, तो उसमें क्या होता है, एक टाइम फ्रेम रहता है। तो इस साल का टोटल परचेज बताओ, तो वो तो मुंह जवानी नहीं आएगा ना, रिकॉर्डिंग करके ही आएगा, आया ना, मुंह जवानी आ जाएगा क्या? तो काफी सारे आइटम्स हम क्रिएट करते हैं। परचेस का एक आइटम बना लिया, सेल का एक आइटम बना लिया, जिससे खरीदा उसको सप्लायर बोलते हैं, उसका एक आइटम बना लिया, कैश एक आइटम बना लिया, बैंक एक आइटम बना लिया, क्योंकि पैसा आता जाता है ना। इन सब का हम लोग आइटम्स बना लिए। अब अपने इसका Inflow Outflow देखेंगे, इस साल कितना हुआ। फिर उसी हिसाब से जैसे परचेज हमारा एक्सपेंस हो गया, सैलरी हमारा एक्सपेंस हो गया, राइट। तो जो एक्सपेंस इनकम रिलेटेड है वो पीएल में चला जाएगा, और जो लेना देना है वो बैलेंस शीट में चला जाएगा, राइट। सो रिकॉर्डिंग करना भी एक आर्ट है, इसीलिए बहुत सारे केसेस में आप देखेंगे Accounting को आर्ट भी बोला जाता है, Accounting को लैंग्वेज भी बोला जाता है। लैंग्वेज मतलब भाषा। आप इसका कब प्रयोग करते हैं? जब आपको कोई चीज कम्युनिकेट करना रहता है। देखो यहाँ पे आप कम्युनिकेट ही तो कर रहे हो, Accounting को साइंस भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि साइंस में क्या होता है, काफी सारा अजम्पशंस लेते हैं आप। तो देखिए यहाँ पे हमने पहला अजम्पशन लिया कि Accounting Period 12 महीने का है। तो रिकॉर्डिंग ऐसे नहीं है सोचा और हो गया, मन में कर लिया, नहीं। पेन एंड पेपर का इस्तेमाल होता है, पहले होता था, आजकल तो डिजिटलाइज जमाना आ गया है, तो सब कोई कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर यूज करते हैं। Tally Prime is one of the most renowned software जो हमारे इंडिया में चलता है। और भी बहुत सारे हैं, मुनीम जी है, जोहो है। लोग अपना पैसा खर्चा करके 2-3 करोड़ रुपए लगा के अपना accounting सॉफ्टवेयर बना लेता अपने नीड्स के हिसाब से, राइट। सो ये मेरा accounting का प्रोस्पेक्ट था। अब अपने accounting करेंगे कैसे, right? What is the recording process, और क्या क्या अजम्पशंस लेना पड़ेगा accounting करते वक्त, ये सब चीज के बारे में बात करेंगे। उसके पहले कुछ कुछ टर्मिनोलॉजीज है जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है। सपोज करिए मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाऊंगा, जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिया ना अभी, तो एग्जाम्पल 1 समझ लो। मैं आपको अभी ओरली रिकॉर्डिंग करने का प्रोसेस सिखा रहा हूं, राइट। पेन एंड पेपर में, कंप्यूटराइज सॉफ्टवेयर में कैसे होता है वो पूरा रिकॉर्डिंग का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं इंडिविजुअल कैसे रिकॉर्ड होता है वो बता रहा हूं। सपोज करिए हम एक कंप्यूटर मर्चेंट है, ठीक है, मैं कंप्यूटर मर्चेंट हूं, मेरा एक रिटेल शॉप है। नाउ उसमें मेरे को, जैसे आप जाएंगे कोई भी शोरूम वगैरह में तो डिस्प्ले आइटम्स रहता है, फर्नीचर वगैरह रहता है ना। सो मैंने फर्नीचर परचेस किया है, मैंने फर्नीचर परचेस किया है 1 लाख का, इसकी लाइफ है 5 साल, मतलब 5 साल तक आप इस फर्नीचर से, फर्नीचर को यूज कर सकते हैं। मेरा काम क्या है? कंप्यूटर बेचना खरीदना, buying and selling of computer, ये मेरा मेन ऑब्जेक्टिव है, राइट। अब एक बात बताइए, मैं आपको टर्मिनोलॉजीज बताता हूं। जनरली 4 टर्मिनोलॉजीज मेन होते हैं।
राइट। चार, क्या आपका इनकम है, क्या आपका एक्सपेंस है, नेटवर्थ मतलब आपके एसेट्स क्या क्या हैं, राइट। मेरे पास दो करोड़ का घर है, लेकिन मैंने उसको लोन में लिया है, तो साथ में मेरी एक ऑब्लिगेशन भी है, लाइबिलिटी भी है, राइट। तो ये चार टर्मिनोलॉजी आपको समझना है। एक्सपेंस इनकम मैंने बताया ना, जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे आप काफी सारा आइटम्स क्रिएट करते हैं कि आपका खर्चा क्या है, इनकम क्या है, आपने अगर लोन लिया है तो आपकी लाइबिलिटी हो गई है, आपने कोई चीज खरीदा है, राइट, तो आपका Asset हो गया, बैंक में पैसा पड़ा वो आपका Asset हो गया, आपका पॉकेट में पैसा पड़ा Asset हो गया ना। Asset मतलब आप उसे कुछ भी कर सकते हैं, राइट टू यूज आप ही का है। तो ये चार टर्मिनोलॉजी आपको समझना पड़ेगा। These are the four terminologies that you need to understand, right. So computer merchant है, इसका धंधा क्या है, कंप्यूटर खरीदना बेचना, तो कंप्यूटर इसके लिए गुड्स होगा। मैं पढ़ा रहा हूं, टीचिंग सर्विस दे रहा हूं, तो मेरा सर्विस है, लेकिन बहुत लोग सामान भी बेचते हैं, उस चीज का धंधा करते हैं। सर्विस का भी बिजनेस कर सकते हैं आप, गुड्स का भी कर सकते हैं। तो यहां पे कंप्यूटर हमारे लिए गुड्स हो गया। सबसे पहला सवाल, क्या फर्नीचर हमारे लिए गुड्स है? Accounting लैंग्वेज में बताओ। सर हम इस चीज का धंधा नहीं कर रहे, हम इसको यूज करने के लिए खरीदे। कितने साल यूज करेंगे? पांच साल, राइट। तो किसी भी चीज को अगर आप मोर देन ट्वेल्व मंथ्स यूज कर पाएंगे तो वो आपके लिए Asset बन जाता है, ठीक है। तो अगर मैं आपको पूछूं Asset का मीनिंग क्या है तो आप क्या बोलेंगे? Benefit will be derived for more than one accounting period. अगर आप एक साल से ज्यादा किसी भी चीज का बेनिफिट डिराइव करेंगे तो वो आपका Asset बन जाएगा। तो इसका मतलब फर्नीचर क्या है आपका? Asset. कितना? एक लाख। अब अगर मैं आपको पूछूं फर्नीचर क्या माना जाएगा आपके लिए, मतलब फर्नीचर किधर आएगा, पीएल में आएगा कि बैलेंस शीट में आएगा? क्योंकि एक्सपेंस होता तो पीएल में आता, हाँ या ना? ठीक है, अभी मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रहा, आपको खाली मीनिंग समझा रहा हूं। I am not telling you how to record. इस फर्नीचर की जर्नल एंट्री क्या होगी मैं अभी उसमें बात ही नहीं कर रहा आपको। मैंने फर्नीचर खरीदा, बदले में हमने पैसे दिए होंगे, वो बात मैं कर ही नहीं रहा। मैं अभी बोल रहा हूं कि फर्नीचर क्या है आपके लिए, Asset है ना, क्योंकि इससे आप एक साल से ज्यादा बेनिफिट डिराइव करेंगे। अब मान लो ये टाइमलाइन है, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच। एक साल होते ही आप फर्नीचर यूज कर लिए ना, है ना। एक्सपेंस का क्या मीनिंग होता है मालूम है? Benefit derived in an accounting period, benefit derived in an accounting period. Clear? अब देखो मेरा, मेरा उससे मैच करो, मैंने क्या लिखा था ऊपर में, रिकॉर्डिंग हो गया, फर्नीचर हमारा Asset है, वही एक्टिविटी रिकॉर्ड करेंगे जो इस Accounting Period का है ना। Are you getting my point? तो इस साल आपने कितना बेनिफिट डिराइव कर लिया? अगर सिंपल कैलकुलेशन करूं तो इस Asset से मैं पांच साल कमाऊंगा। कितना साल कमाऊंगा? कितना साल? पांच साल, right? Five years I will earn. एक साल मैंने यूज कर लिया तो एक साल मैंने बेनिफिट डिराइव किया ना कि नहीं किया? You derive benefit for one year, so how much will be expense का मतलब ये होता है benefit which you have derived in an accounting period. So एक लाख का Asset था, डिवाइड बाय फाइव, तो ट्वेंटी थाउजेंड का बेनिफिट आपने डिराइव कर लिया, हाँ या ना? हाँ, अच्छा, शुरुआत में वाई जीरो में हमारा Asset कितना था? वाई जीरो जिस दिन खरीदा उस दिन तो आपने कोई बेनिफिट डिराइव नहीं किया, तो पूरा Asset. वाई वन में आपने कितना बेनिफिट डिराइव कर लिया? ट्वेंटी। अब बताओ वाई वन में Asset कितना होगा? एक लाख का Asset था माइनस इतना बेनिफिट आपने डिराइव कर लिया, तो अस्सी हजार आपका Asset बना ना। तो ये पोजीशन सेम नहीं रहता, डे बाय डे ये चेंज होता रहता है।
Asset का मतलब हो गया बेनिफिट will be derived एक साल से ज्यादा ना, तो जितना डिराइव कर लिया उसको एक्सपेंस दिखाओ, बाकी को कैरी फॉरवर्ड करो। तो हम लोग बोल सकते हैं benefit yet to be derived, बोल सकता हूं ना। तो बेनिफिट डिराइव्ड को Asset बोलेंगे कि benefit yet to be derived को Asset बोलेंगे, और जो बेनिफिट डिराइव हो गया उसको सिंपल हो गया। अब अगले साल कोई दिक्कत नहीं आएगी। <coughs> वाई टू में एक्सपेंस कितना, अगेन ट्वेंटी, एक लाख को डिवाइड बाई फाइव किया ना, या अब अस्सी हजार को डिवाइड बाई फोर कर लो, बात एक ही है, क्योंकि अब अस्सी हजार वैल्यू रिमेनिंग लाइफ फोर है। Asset बताओ मानेंगे, वेरी गुड, अस्सी में से बीस बेनिफिट डिराइव कर लिया। वाई थ्री में अब इसी एक्सपेंस को अपन डेप्रीशिएशन भी बोलते हैं, राइट। हाँ, Asset जब यूज करते हैं, राइट, तो जो बेनिफिट डिराइव्ड होता है उसको बोलते हैं डेप्रीशिएशन। किसी को काम पे रखें तो उसका सर्विस यूज कर रहे हैं उसको सैलरी बोलेंगे। किसी का जगह यूज कर रहे हैं उसको भाड़े पे लिए उसको रेंट बोलेंगे। किसी का पैसा भाड़े पे लिए उसको इंटरेस्ट दे रहे हैं, सालाना कुछ देना पड़ता है उसको इंटरेस्ट बोलते हैं। तो अलग अलग एक्सपेंस का सबका अलग है, तुम सबका अगर नाम सेम रहता तो प्रॉब्लम होता ना, राइट। तो अब अगले साल फिर एक्सपेंस कितना, ट्वेंटी, Asset कितना, फोर्टी, एंड सो ऑन, ऐसे चलता रहेगा। पांच साल के बाद में Asset जीरो हो जाएगा। तो शुरुआत में Asset था एक लाख का, लास्ट में जीरो हो जाएगा। हाँ या ना, क्लियर? तो Asset का मीनिंग समझ में आ गया, एक्सपेंस का मीनिंग समझ में आ गया। हाँ, ये मीनिंग समझ लोगे तो ऑटोमेटिकली जब रिकॉर्डिंग का जो प्रोसेस है वो समझ में आ जाएगा। डेबिट क्रेडिट जो अपने करते हैं ना, प्लस माइनस, तो फर्स्ट से पहले तुमको मीनिंग समझना है। आपने गुड्स नहीं खरीदा, आपने क्या खरीदा है, Asset, जिसका एक साल से ज्यादा यूज कर पाएंगे उसको हम लोग Asset बोलते हैं, राइट। एक और एग्जांपल देखो, सपोज हम एक जगह भाड़े पे लिए हैं, रेंट पर मंथ दस हजार, ठीक है। अच्छा, अब इसमें दो केस है। Case one, rent paid during accounting period एक लाख दस हजार और case two, rent paid during accounting period एक लाख तीस हजार। ये दो केस है ना, ठीक है। मतलब इस साल हमने एक लाख दस हजार भाड़ा दिया और इस साल हमने एक लाख तीस हजार भाड़ा दिया। अब बताओ मेरे को एक्सपेंस, रेंट एक्सपेंस है ना, तो रेंट एक्सपेंस कितना आना चाहिए तुम्हारे हिसाब से? एक्सपेंस का मीनिंग मैंने क्या बताया था अभी, बेनिफिट डिराइव। तो कितना बेनिफिट आपने डिराइव किया, बारह महीना, तो हिसाब से आपका एक्सपेंस कितना होना चाहिए, एक लाख बीस हजार। अभी मैं ओरली कर रहा हूं, मैं डेबिट क्रेडिट बता ही नहीं रहा, आप ओरली करो, देखो आपको समझ में आ जाएगा, राइट। अब आपने पेमेंट कितना किया, तो दस हजार अभी देना बाकी है, हाँ, देना बाकी को क्या बोलते हैं, ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन को accounting लैंग्वेज में बोलते हैं लाइबिलिटी, और इस टाइप की लाइबिलिटी का नाम है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, या कि आउटस्टैंडिंग रेंट, ठीक है ना। हम्म, is it fine? अब इधर में बताओ रेंट एक्सपेंस कितना होगा, एक लाख बीस ही होगा, तो अब हमने ज्यादा दे दिया है ना, तो दस हजार का बेनिफिट डिराइव कर लिया कि अगले साल करेंगे, तो इसको अपने बोलेंगे benefit yet to be derived. अच्छा, benefit yet to be derived को क्या बोलते हैं हम लोग, Asset, और इस Asset का नाम क्या है, प्रीपेड एक्सपेंस। कितना, समझ गया ना मेरा बात? हम्म, तो एक्सपेंस का मतलब होता है बेनिफिट डिराइव्ड। भूल जाओ आपने कितना पैसा दिया, वो एंड में अपन देखेंगे कितना दिया, कम दिया कि ज्यादा, कम दिया तो आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी ऑब्लिगेशन। क्लियर?
Is it fine? तो आपको मैंने Asset बता दिया, एक्सपेंस बता दिया, लाइबिलिटी बता दिया, ठीक है। अभी सपोज करो मेरे पास एक फॉर्मूला है कोई एक सामान बनाने का, मैंने किसी को ये फॉर्मूला दे दिया, ठीक है, लाइसेंस, फॉर्मूला बनाने का जो लाइसेंस था मैंने किसी को भाड़े पे दे दिया, सपोज मिस्टर एक्स को दे दिया। अब मैंने मिस्टर एक्स को बोला रुपीस टेन पर यूनिट प्रोड्यूस्ड, तुम इस फॉर्मूला को यूज करके तो ये मेरा रॉयल्टी तुम हमको दोगे। तो रॉयल्टी मेरे लिए क्या हो गया, इनकम हो गया। जब मैं किसी का सर्विस यूज करता हूं तो मैं पेमेंट देता हूं, यहां पे मेरा कोई यूज करके तो पेमेंट मेरे को देगा। समझ में आ गया मेरे पास, जस्ट और रेसिप्रोकल ऑफ एक्सपेंसेस, राइट। अभी सिनेरियो क्या है, एक्स हैज प्रोड्यूस्ड, ठीक है, केस वन 1500 यूनिट्स, अच्छा ऐसे करो, एक्स हैज प्रोड्यूस्ड 1500 यूनिट्स, ठीक है। केस वन में रॉयल्टी पेड 14,000 और केस टू में रॉयल्टी पेड 15,500। दोस्तों मैं इधर का बाद में करूंगा, पहले आप इधर का मेरे को बताओ, एक सेकेंड। अब सबसे पहले मेरे को आप एक्स का बताओ, मेरा नहीं, मेरा मेरे को नहीं जानना, पहले एक्स का बताओ, ठीक है। एक्स के लिए रॉयल्टी एक्सपेंस है कितना होगा, 1500 यूनिट इसने बनाया और एक एक का इसने 10 रुपए वादा किया था देने का, मैंने कितना दिया? तो एक हजार क्या होगा? आउटस्टैंडिंग, यस और नो? लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस अभी बताया मैंने, इधर बताना। रॉयल्टी एक्सपेंस कितना? पंद्रह हजार, लेकिन मैंने दिया कितना? तो चार, चार, पांच सौ एक्स्ट्रा दे दिया ना, प्रीपेड एक्सपेंस, वेरी गुड। अब यही इधर करना है, तो मेरे लिए आप लोग बताइए रॉयल्टी इनकम कितना? पंद्रह, है ना? मेरे लिए रॉयल्टी इनकम तुमने मेरा फॉर्मूला यूज करके कितना प्रोड्यूस किया? पंद्रह सौ, एक एक का दस, क्लियर? अगर इसने चौदह दिया तो मेरे को चौदह मिला है, लेकिन इनकम मेरा पंद्रह है, तो हजार रुपया को क्या बोलेंगे हम? मिलना बाकी है कि मिल चुका? तो कोई भी चीज मिलना है तो वो तुम्हारे लिए ऑब्लिगेशन होगा कि राइट होगा। तो Asset का दूसरा मीनिंग राइट भी होता है, राइट? और इस टाइप का Asset को क्या बोलते हैं मालूम है? अक्रूड इनकम। क्या बोलते हैं इसको? Accrued income. इधर मैं पांच सौ ज्यादा मिल गया, लाइबिलिटी, क्योंकि अभी तक सर्विस आपने परफॉर्म नहीं किया है। और इस टाइप की लाइबिलिटी को अपन बोलते हैं प्री रिसीव्ड इनकम या अनअर्न्ड इनकम भी बोला जाता है। इसको आप अनअर्न्ड इनकम भी बोलेंगे, ठीक है। से मेरा नाम अंकित है तो मैं यहां पे लिख दिया, समझ में आ गया? तुम्हारा अलग बुक्स, मेरा अलग बुक्स, हम दोनों का प्रॉफिट एक थोड़ी होता है। क्लियर? सारा टर्मिनोलॉजी समझ में आ गया? अभी मैंने कितना काम आसान कर दिया, क्योंकि ये सब चीज आगे जाके दरकार आएगा। मैंने आपको खाली Asset लायबिलिटी नहीं बताया, मैंने आपको आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड, अनअर्न्ड, अक्रूड सब बता दिया।
डेबिट क्रेडिट अपने को जानना ही नहीं है अभी। सिंपल सा फंडा है सर, आप पहले ये देखो कि आपने कितना बेनिफिट डिराइव किया, वो आपका एक्सपेंस होगा। सामने वाला कितना सर्विस परफॉर्म कर दिया वो उसके लिए इनकम हो जाएगा। बाद में हम पेड के साथ कंपेयर करेंगे, पैसा अगर हमने कम दिया है तो आउटस्टैंडिंग, पैसा ज्यादा दिया तो प्रीपेड, पैसा कम मिला तो अक्रूड, पैसा ज्यादा मिला तो अनअर्न्ड, अभी तक अर्न नहीं हुआ है। क्लियर? हाँ, is it fine? So we are now aware of all the terminologies, asset, liability, expense, income. तो कोई भी हमको पूछेगा Asset क्या होता है तो आप बोलेंगे benefit yet to be derived, benefit derived for more than 1 year, right, हक। लाइबिलिटी क्या होता है? ऑब्लिगेशन। बेनिफिट डिराइव कर लिया हमने, पैसे नहीं भरे तभी ना ऑब्लिगेशन है। एक्सपेंस मतलब benefit derived in an accounting period, income मतलब सर्विस परफॉर्म्ड, पैसा से कोई लेना देना नहीं है। क्लियर? हाँ, जो भी आपने किया, अगर ये Accounting Period नहीं होता, अब मैं अगला टॉपिक में जा रहा हूं, अगर ये Accounting Period नहीं होता तो क्या बता पाते कितना बेनिफिट डिराइव, कितना येट टू बी डिराइव्ड? मतलब आपको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये अजम्पशन जरूरी था Accounting करने के लिए। रिकॉर्डिंग आप कर लेते, आया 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 आया, गया गया गया, वो हिसाब आप रख लेंगे। लेकिन अगर आपको प्रॉफिट और नेटवर्थ निकालना है तो there has to be a time frame. अभी तक आपका क्या पोजीशन है, अभी तक आपने क्या कमाया, तो कहीं ना कहीं you will find somewhere और the other you will find that ये Accounting Period अगर नहीं होता तो हम आज Accounting नहीं कर पाते। हमको तो ऐसा 100% विश्वास है। Without this Accounting Period it is not possible for us to do Accounting, right? मैंने आपको पहले बताया Accounting क्या होता है, फिर मैं आपको टर्मिनोलॉजीज बताया चार, Asset, liability, expense, income. Different type of assets भी बताया, डिफरेंट टाइप ऑफ लाइबिलिटी बताया, एक्सपेंस बताया, इनकम बताया। अब हम बात करेंगे Accounting करते वक्त यही एक अजम्पशन नहीं है, बहुत सारा अजम्पशंस लिया जाता है। इन अजम्पशंस के बिना Accounting का कोई मीनिंग ही नहीं है। रिकॉर्डिंग करते वक्त, पीएल बनाते वक्त, नेटवर्थ निकालते वक्त, हर जगह you will find some assumption is there.
right? At the time of recording, at the time of profit calculation, at the time of balance sheet preparation. Every year, every time, sorry, every, every point you will find that there are some assumptions being taken. अगर ये assumptions नहीं होता तो accounting का क्या रूप होता ये मैं भी आपको नहीं बता पाऊंगा, राइट? सो हमको इतना जितना भी आपने एग्जाम्पल देखा है अभी तक, इन सारे एग्जाम्पल से एक चीज क्लियर हो गया है, Accounting Period, benefit derived, not derived, benefit derived, not derived. ये Accounting Period नहीं होता तो गेम बच जाता पूरा। इस Accounting Period में 12 महीना, राइट? हर जगह, हर जगह Accounting Period है। इस Accounting Period में आपने 1500 प्रोड्यूस किया है, उसी हिसाब से आपका एक्सपेंस इनकम आया, right? So now we will talk about Accounting Principles. जब भी हम लोग accounting का बात करते हैं, when I talk about accounting, it works within a framework. एक फ्रेमवर्क होता है, एक दायरा है। हम लोग का पेरेंट्स लोग भी हमको एक दायरा दे के रखा, हम लोग कभी उसको क्रॉस नहीं करता। रूल्स, रेगुलेशंस, accounting भी वैसा ही है। There are rules, there are assumptions, there are some concepts, ideas, thoughts, इसी के बेसिस पे accounting किया जाता है। एक नहीं है, काफी है, राइट? जैसे Separate Entity, Separate Entity बोलता है आप प्रॉफिट किसका निकाल रहे हैं, मैंने पहले ही बताया। Accounting आप किसका कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं, Stake Holder, ओनर। हाँ, मैंने क्या बोला, accounting एक दायरा है। अगर ये दायरा नहीं है, ये रूल्स रेगुलेशंस फॉलो नहीं करोगे, accounting नहीं कर पाओगे। याद रखना एक बात, rules, assumptions, concepts, ideas, thought, beliefs, इन्हीं को Accounting Principles बोला जाता है। तो Separate Entity क्या बोलता है, ये एक टाइप का अजम्पशन है। बोला देखो भैया, ये मालिक है, ये बिजनेस है, हम लोग accounting किसका कर रहे हैं, बिजनेस का। प्रॉफिट किसका निकाल रहे हैं, बिजनेस का। सब कुछ बिजनेस किसके लिए निकाल रहे हैं, ओनर के लिए निकाल रहे हैं, ये प्रॉफिट निकाल के तुम किसको कम्युनिकेट करोगी? ओनर को कम्युनिकेट करोगी। तो जो भी हम कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं? किसके लिए कर रहे हैं? ओनर के लिए कर रहे हैं। To whom, for whom I am doing? I am doing it for the owner. हाँ, ये ओनर बोलेगा मेरा ही तो बिजनेस है, मेरा ही खून पसीना से मैंने इसको सींचा है, ये किया है, वो सब ज्ञान नहीं चाहिए Accounting करते वक्त। हालांकि ये प्रॉफिट खाएगा कौन? ओनर। इस पर टैक्स कौन देगा? ओनर। कुछ कुछ बिजनेस एंटिटी पे बिजनेस खुद देता है, कुछ कुछ बिजनेस एंटिटी पे बिजनेस का प्रॉफिट ओनर देता है, राइट। तो ये प्रॉफिट मेरा, पैसा मैंने लगाया, खून पसीना मेरा, राइट। तो जब अपन Accounting करेंगे खाली बिजनेस का करेंगे, इसका मतलब इन दोनों को सेपरेट माना गया है। हाँ, तो उसमें कौन सा बड़ा बात है, सेपरेट है, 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 सेपरेट है। What's the problem? Problem वो नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि पर्सनल एक्सपेंसेस जो घर खर्चा होता है and personal income will not be recorded in books of business. मतलब business income minus business expense, कोई पर्सनल इनकम पर्सनल एक्सपेंस नहीं लिया जाएगा।
राइट? अजम्पशन है ना ये, नहीं तो क्या होता, डोमेस्टिक सर्वेंट सैलरी, राशन पानी का खर्चा, घर का बिजली बिल, नहीं, ऑफिस इलेक्ट्रिसिटी, घर का बिजली बिल नहीं आएगा, राइट? कई बार ऐसा होता है कि घर खर्चा का पैसा हम लोग बिजनेस से दे देते हैं, तो उसको विड्रॉवल ऑफ कैपिटल माना जाएगा, ड्राइंग्स। जैसे मैं पैसा जब लगाता हूं तो उसको कैपिटल बोलता हूं। बिजनेस में जब ओनर पैसा इन्वेस्ट करता है तो वो कैपिटल हुआ। जब वो विड्रॉ करेगा या घर का कोई खर्चा का पेमेंट हो रहा है तो उसको ड्राइंग्स बोला जाएगा, ठीक है। दूसरा, Accounting Period कॉन्सेप्ट, हाँ, business performance is to be measured for every 12 month, ठीक है ना। हर बारह-बारह महीने का हम लोग परफॉर्मेंस मेजर करेंगे, नहीं तो काम नहीं होगा। Money Measurement, वही एक्टिविटीज को रिकॉर्ड करना है जो मॉनिटरी टर्म्स में मेजरेबल हो। Only those activities which are measurable in terms of money or money's worth, right? अभी मैं आपको इसमें एग्जांपल देता हूं। बार्टर स्कीम मालूम है आपको? सपोज करिए मैंने आपको Ankit provided services to mister Y, बदले में Ankit purchased some items from Y. बताओ ये ट्रांजैक्शन है कि नहीं है? Money Measurement क्या बोलता है? Money Measurement बोलता है, देखो यहीं पे Money Measurement आ गया, exchange of good service for a consideration. पैसे तो मिले नहीं, हाँ या ना? पैसा मिला क्या? सुन लो, by the word consideration doesn't means cash consideration. ये तो कैश हो गया, बार्टर स्कीम मनीज वर्थ में आएगा। अरे भैया जितने का मेरा सर्विस था उतना हमने तुमसे आइटम खरीद लिया, उतने का कंसिडरेशन तो है ही, बट कैश कंसिडरेशन है, नॉन मॉनेटरी है, राइट? Money Measurement बोलता है वही exchange, only those exchange will be recorded, only those exchange of goods and services will be recorded which are measurable in terms of money. यहां तक बोलता तो समझ में आ रहा है। मनीज वर्थ में बाद में देंगे, कुछ और दे दिया, चेक से दे दिया, ये सब मनीज वर्थ में आता है। हिसाब तो हुआ ना कि नहीं हुआ, राइट? हाँ, अभी एक चीज और पूछता हूं, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का सबसे मेन Asset क्या होता है? हम्म? सबसे बड़ा मेन Asset होता है ऑर्गेनाइजेशन का ह्यूमंस।
एम्प्लॉय सबसे बड़ा मेन Asset है ये। क्या मेरे बिना रोबोट पढ़ा सकता है? पॉसिबल ही नहीं है, right? Robot can not replace me, लेकिन can not be measured. मेरा बोली लगा सकता है क्या कोई? हाँ, हम जो सर्विस देते हैं उसके लिए तुम हमको कॉम्पेंसेशन देते हो, रेम्यूनरेशन, वो तो सैलरी एक्सपेंस बोल के आएगा, लेकिन what kind of value I am generating for the organisation, क्या उसको आप मेजर कर सकते हो? तो ये Money Measurement का ड्रॉबैक है, ये this is drawback. हाँ आओ गुड, ये खाली एक नहीं है, आप गुडविल बोल लीजिए, गुडविल का तो चलो हम लोग पैरामीटर्स आ गया है, गुडविल हम समहाउ मेजर कर सकते हैं मनी में। गुडविल का मतलब होता है future profit of the organisation, तो आने वाला पांच साल में हम क्या कमाएंगे इस बिजनेस से, वो मेरा गुडविल हो जाएगा। लेकिन let's talk about brand name, it's very difficult to value these items, right? तो कहीं ना कहीं Money Measurement ड्रॉबैक है accounting के लिए। एक कुछ कुछ major asset, major items unrecorded रह जा रहे हैं। ह्यूमन रिसोर्स accounting पे रिसर्च चल रहा है, जिस दिन वो डेवलप हो जाएगा तो आप हम किसी ना किसी के बैलेंस शीट में आएंगे, राइट? कि हमने इस एम्प्लॉय को रखा है, इससे हमारा ऑर्गेनाइजेशन को ये बेनिफिट होगा। जैसे काफी बड़ी-बड़ी कंपनीज में डायरेक्टर होते हैं, अगर न्यूज में ऐसा फ्लैश कर जाए कि ये डायरेक्टर इस कंपनी को छोड़ के चला गया है, उसका कितना बड़ा रेपुटेशन है, तो उसी से उस कंपनी का शेयर प्राइस गिर जाता है, क्योंकि अब इस कंपनी में चलाने वाला कोई नहीं है। So there is some value, but वो वैल्यू हमको बुक्स में नहीं दिख रहा, स्टॉक मार्केट में दिख रहा है, मार्केट वैल्यू में दिख रहा है कि मार्केट वैल्यू उसके जाने से अचानक से गिर गया। समवन ज्वाइंड मी, जैसे फुटबॉल वगैरह में क्लब्स होते हैं तो उसमें आप देखेंगे प्लेयर इस क्लब से दूसरे क्लब में चला गया आईपीएल में, तो उस कंपनी की वैल्यू बढ़ जाती है ना, वो फेवरेट में आ जाता है। <coughs> बट बुक्स में वैल्यू क्या है? बुक्स में कुछ वैल्यू नहीं है, because there is no such parameter, right? <coughs> तो जो पैसे में आप तोल सकें, राइट? अगर मैं तराजू बनाऊं राइट। यहाँ पे मनी है, यहाँ पे गुड सर्विसेज है। अगर आप इसको तोल पाएंगे तो ही ये रिकॉर्ड होगा, नहीं तो नहीं होगा। एक एम्प्लॉय का ऑनेस्टी, उसका इंटीग्रिटी, उसका स्किल, उसका टैलेंट, कोई मतलब नहीं रखता ये सब, क्योंकि आपके पास कोई मेजरिंग टूल ही नहीं है। <clears throat> एक ईमानदार आदमी का कीमत और एक बेईमान आदमी का कीमत लोग लगा ही नहीं सकता, क्योंकि पैरामीटर है ही नहीं कोई, राइट। तो ये Money Measurement हो गया। अक्रूअल बेसिस, ये मैंने आपको पढ़ा दिया है। एक्सपेंस हम लोग दिखाएंगे बेनिफिट डिराइव्ड, फर्क नहीं पड़ता पैसा मिला हो, पैसा दिया हो, नहीं दिया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं दिया तो आउटस्टैंडिंग, ज्यादा दे दिया तो प्रीपेड। उतना ही एक्सपेंस आएगा जितना हम लोग बेनिफिट डिराइव किया। हाँ, रिकॉर्डिंग करते वक्त आप पूरा दिखाते हैं। When you recording during the year, जब अपन रिकॉर्ड करते हैं ना, इसमें एक चीज याद रखना। अच्छा, इनकम होता है अर्न्ड बेसिस पे, मिला है नहीं मिला है उससे फर्क नहीं पड़ता, राइट। हाँ, अब मान लो ये Accounting Period है, आप सैलरी पे कर रहे हो, paid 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 paid, total कर लिया एक लाख दस, राइट, सैलरी एक्सपेंस वन लाख टेन। लेकिन अब पीएल में कितना आना चाहिए एक्सपेंस? प्रॉफिट एंड लॉस में सैलरी एक्सपेंस कितना आना चाहिए? वन ट्वेंटी आना चाहिए। तो इस कारण से आपका बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लायबिलिटी Asset दस हजार आपका लायबिलिटी आ जाता है। सो अक्रूअल जो कॉन्सेप्ट है ना, ये रिकॉर्डिंग के वक्त नहीं लगाते, पीएल बनाते वक्त लगाते हैं। मैंने बोला ना, कुछ कुछ रिकॉर्डिंग करते वक्त, कुछ कुछ पीएल बनाते वक्त, हाँ या ना, कुछ कुछ रिकॉर्डिंग करते वक्त, कुछ कुछ पीएल बनाते वक्त, कुछ कुछ बैलेंस शीट बनाते वक्त काफी सारा अजम्पशंस लिया जाता है, थॉट्स होता है, आइडियाज होता है, बिलीफ्स होता है, रूल्स होते हैं। आप सैलरी दिए जाओ, दिए जाओ, दिए जाओ, दिए जाओ, दिए जाओ, खर्चा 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 खर्चा। लेकिन पीएल में कितना आएगा? जितना बेनिफिट डिराइव हुआ है बारह महीना। और फिर इस दोनों को कंपेयर करेंगे तो लाइबिलिटी या Asset मालूम चल जाएगा। तो एक बात बताओ, अगर आज हमारे बीच अक्रूअल बेसिस नहीं होता, सपोज कैश बेसिस होता, तो आप क्या करते? पीएल में कितना खर्चा आता? एक लाख दस, जितना दिया उतना ही खर्चा, ज्यादा दिया कम दिया उसे कैश बेसिस है ना। तो अक्रूअल है तो आउटस्टैंडिंग है प्रीपेड, अक्रूअल नहीं है तो आउटस्टैंडिंग प्रीपेड भी। इसका मतलब डॉक्टर, लॉयर, इंजीनियर, कुछ कुछ प्रोफेशंस में ये परमिशन है कि आप कैश बेसिस फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि you can not expect a doctor to have an accounting knowledge. लेकिन अगर कोई धंधा कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, राइट, हाँ, उन लोगों को अक्रूअल बेसिस पे अकाउंट्स बनाना पड़ेगा। कुछ कुछ सर्विस के केस में, only in case of business में नहीं, गुड्स का बात नहीं हो रहा है। बिजनेस होता है business of goods, business of service. Business of goods में अक्रूअल ही होगा। बिजनेस ऑफ सर्विस में कुछ कुछ स्पेसिफाइड सर्विसेज हैं जहां पे आप कैश बेसिस फॉलो कर सकते हैं, राइट। तो अगर मैं इसी को कैश बेसिस में बताऊं, ये भी एक टाइप का अजम्पशन है। इसी को अगर मैं आपको कैश बेसिस में बताऊं तो पीएल में सैलरी आएगा एक दस, बैलेंस शीट में कुछ नहीं आएगा। समझ गया? अगर ये अक्रूअल नहीं होता तो क्या होता? आउटस्टैंडिंग होता, प्रीपेड होता? नहीं, जितना दे दिया खर्चा, राइट। Cost concept, cost concept क्या बोलता है? Items should be recorded and carried forward at cost. Cost मतलब हिस्टोरिकल कॉस्ट। जितना पैसा आपने दिया खरीदते वक्त उसी में आप उसको आगे भी कैरी फॉरवर्ड करेंगे।
Less depreciation if any, अगर डेप्रिसिएशन है तो कोई बात नहीं। कहने का मतलब है बुक वैल्यू। कॉस्ट से जब आप डेप्रिसिएशन लेस करते हैं तो इसको अपन बोलते हैं बुक वैल्यू। क्या बोलेंगे? Book value. तो कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है? आपने एक लाख का Asset खरीदा, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, एक साल के बाद बुक वैल्यू अस्सी, साठ, चालीस, बीस, जीरो। यहां पे आया एक लाख माइनस ट्वेंटी, यहां आएगा एक लाख माइनस फोर्टी, ऐसे भी लिख सकते हैं, या एटी माइनस ट्वेंटी। तो कहने का मतलब है हम लोग इसको कॉस्ट पे दिखाएंगे। किस पे दिखाएंगे? किस पे दिखाएंगे? लेकिन एक चीज सोचो, क्या इस Asset की मार्केट वैल्यू ये है? इस Asset का आज के दिन पे वैल्यू अस्सी हजार है, लेकिन इसकी मार्केट वैल्यू मालूम है एक लाख चालीस हजार है। आज इसको खरीदने जाएंगे एक लाख तीस हजार का पड़ेगा। अलग-अलग टाइप की वैल्यू होती है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट। आज इसको बेचने जाएंगे एक लाख चालीस हजार दीवार खड़ा है कोई, क्यों? क्योंकि उसको भी मालूम है रनिंग Asset है, आज मैं इसको खरीदूंगा तो मैं आने वाला चार साल इससे कमाऊंगा। फिर भी मैं इस Asset को अस्सी हजार पे दिखा रहा हूं बैलेंस शीट पे, कॉस्ट कॉन्सेप्ट। हालांकि ये मेरा ट्रू नेटवर्थ नहीं है। मेरा बैलेंस शीट जब मैं बनाऊंगा, मेरा बैलेंस शीट में फर्नीचर कितना आएगा वाई वन में अस्सी, इसी हिसाब से मेरा सारा Asset का टोटल होगा। तो ये जो मेरा नेटवर्थ है ये एक्चुअल है कि ये अंडरस्टेटेड है? अंडरस्टेटेड है ना, कम दिखा रहा है।
मेरा नेटवर्थ बहुत ज्यादा है, इसीलिए आप लोग देखेंगे कंपनी है 200 करोड़ की, लेकिन बिक रही है 3000 करोड़ में, क्योंकि इस कंपनी का फ्यूचर है। ये कंपनी को खरीदने से हम आज आजीवन कमाएंगे पेट भर के। Got my point? Replacement cost, आज इसको मैं अगर नया से बदलूं तो मेरे को 1,30,000 देना पड़ेगा, लेकिन कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, भूल जाओ सब, आप कॉस्ट पे दिखा के चलो, cost less depreciation, cost less depreciation आप दिखाते चलो, ये कॉस्ट कॉन्सेप्ट बोलते हैं। तो अजम्पशन है ना। हालांकि मेरे को तो इस Asset को दिखाने कितने पे चाहिए, 140 पे दिखाना चाहिए। Technically I should show at 140। तरीका से तो यही है कि Asset को मेरे को 140 पे दिखाना चाहिए, बट मैं कितना पे दिखा रहा हूं, 1 लाख लेस डेप्रिसिएशन पे दिखा रहा हूं। यस और नो? हाँ, तो काफी सारा अजम्पशंस हैं, इन अजम्पशंस के बिना accounting करना next to impossible, right? Clear हो गया? Next, matching concept. Matching concept बोलता है all expenses are to be matched with corresponding revenue. Suppose करो हमने 3 खर्चा किया है, let us assume कि हमने 3 खर्चा किया है। एक हमने परचेस किया गुड्स, ठीक है, 1000 यूनिट खरीदा है 10 करके, रेंट पेड 2200, ठीक है।
लाइफ पांच साल। हमारा ये तीन खर्चा है, ठीक है। हमारा इस साल का जो रेवेन्यू है 900 यूनिट हमने बेचा है एट द रेट 20 करके, ये हमारा सेल्स है, 18,000 हमारा रेवेन्यू है। अब सवाल क्या बोलता है, जितना भी खर्चा आपको दिखाई दे रहा है यहां पे, जितना भी खर्चा आपको दिखाई दे रहा है, इन सारे खर्चे को आप इसके साथ मैच करके दिखाएंगे। करस्पॉन्डिंग रेवेन्यू मतलब इस साल का revenue, corresponding revenue in an accounting period, इस 12 महीना में हमने इतना ही माल बेचा है। अमाउंट के साथ मैचिंग का बात नहीं हो रहा है, यूनिट्स को मैच करना है, समय को मैच करना है। अमाउंट मैच हो जाएगा तो प्रॉफिट जीरो हो जाएगा। अमाउंट कैसे मैच होगा? यूनिट को मैच करना है, समय को मैच करना है। इस साल का जो इनकम है उससे हमको मैच करके दिखाना है, ठीक है। तो मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं मैच्ड एक्सपेंसेस करूं, मैच्ड एक्सपेंसेस, तो परचेज कितना 900 का आना चाहिए, है ना? इसको हम लोग बोलते हैं एडजस्टेड परचेज।
और ये कैसे हुआ? Purchase minus Closing Stock है ना। दस हजार का हमारा परचेज था, ऐसे भी तो कर सकते हैं, माइनस सौ पीस बच गया दस रुपया करके, लो नौ हजार आ गया। हजार खरीदा था ना, नौ सौ बेचा तो सौ बच गया। और कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है? कॉस्ट पे दिखाओ जिस दाम पे आपने खरीदा है। रेंट, ना रेंट का मैचिंग यूनिट के साथ तो हो नहीं सकता, इसका मैचिंग किया हमने यूनिट्स के साथ, राइट, लेकिन इसका मैचिंग होगा टाइम के साथ। सो दो सौ इंटू कितना, समझ गया? फर्नीचर का डेप्रीशिएशन आएगा, इसका भी मैचिंग टाइम के साथ, तो यहां टाइम, यहां भी टाइम और यहां वॉल्यूम, तो डेप्रीशिएशन कितना आएगा? पांच साल कमाओगे ना, हाँ, कॉस्ट ऑफ Asset स्प्रेड मतलब मैच्ड ओवर फाइव इयर्स, पांच साल मैचिंग करके दिखाएंगे हम लोग। कितना साल मैचिंग होगा? Five years. डन। हाँ, खर्चा बहुत हुआ है, खर्चा देखोगे तो हिसाब से हमारा खर्चा हुआ है बाईस हजार दो सौ। कोई भी आदमी सुनेगा वो बोलेगा आपको नुकसान हुआ है चार हजार दो सौ का, लेकिन ये अनमैच्ड खर्चा है, ये मैच्ड एक्सपेंसेस नहीं है, ये गलत है। This is absolutely wrong, this is unmatched, ये गलत है।
इसको मैचिंग करेंगे तो गुड्स होगा तो यूनिट के साथ मैचिंग होगा, और जिसका गुड्स के साथ कोई रिलेशन नहीं उसका टाइम के साथ मैचिंग होगा। तो रेंट बारह महीने का ले लिया, फर्नीचर का डेप्रिसिएशन एक साल का ले लिया। अब इसका टोटल कितना आ रहा है? थर्टीन थाउजेंड
Fourteen four.
Fourteen कहां से आ रहेगा? Nine thousand twenty, thirteen four hundred. So profit is equals to income minus M expense. What is M? Matched expense. तो अठारह हजार माइनस तेरह चार सौ कितना है? चार हजार छह सौ। ठीक है, परचेज को एडजस्ट किया, रेंट बारह महीने का दिखाया और डेप्रिसिएशन दिखा दिया। तो Asset को तोड़ तोड़ के दिखाएंगे, मैचिंग प्रिंसिपल बोलता है। रेंट को बारह महीने का दिखाना है, अक्रूअल भी बोलता है, मैचिंग भी बोलता है, तो कुछ कुछ जगह में आपको सिमिलैरिटी मिलेगी। Closing Stock अपन परचेज से लेस कर रहे हैं ना, it is because of matching principle. अक्सर हम लोग देखेंगे ट्रेडिंग अकाउंट का क्रेडिट साइड में आता है, वो ट्रेडिंग अकाउंट का क्रेडिट साइड में उड़ रहा होता है, तो अपने परचेज से भी उसको लेस कर सकते हैं, matching principle. Got my point? हाँ, तो ये सारा प्रिंसिपल समझ में आया। Separate Entity बोलता है दोनों अलग अलग है, जो भी होगा बिजनेस का करेंगे, बिजनेसमैन का कुछ नहीं होता। बिजनेस का प्रॉफिट निकालने, बिजनेस का खर्चा लेना है। बारह महीने का परफॉर्मेंस होगा, हर बारह बारह महीने का परफॉर्मेंस मेजर होगा। जो पैसे में तोल सके उसी को रिकॉर्ड करेंगे। बार्टर सिस्टम को तोला जा सकता है, इसलिए बार्टर सिस्टम रिकॉर्ड होता है। Integrity, honesty, humans, brand name, ये सब रिकॉर्ड नहीं होता क्योंकि कोई पैरामीटर नहीं है। अक्रूअल बेसिस मैंने एग्जांपल में पहले ही समझा दिया, आउटस्टैंडिंग प्रीपेड, अगर अक्रूअल नहीं है तो जितना पे किया उतना ही एक्सपेंस, जितना रिसीव किया उतना ही इनकम।
कॉस्ट कॉन्सेप्ट बोलता है भूल जाओ इस Asset का मार्केट वैल्यू क्या है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट क्या है। हालांकि ये मेरा ट्रू नेटवर्थ नहीं दिखाएगा, बट क्या करें, अजम्पशन है, राइट। मैचिंग प्रिंसिपल बोलता है सारा खर्चा को हम लोगों को रेवेन्यू के साथ मैच करके दिखाना है। तो जिसका रिलेशन डायरेक्टली सेल्स के साथ में है उसको यूनिट से मैच कर देंगे, जिसका रिलेशन सेल्स के साथ नहीं है उसको टाइम से मैच करेंगे। ठीक है, तो दिस वाज नंबर 6। अभी इसी पे पूरा accounting बेस है। ये जो भी हम लोग डेबिट क्रेडिट का रूल निकाला है ना, ये इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। डुअल, अब आपको रिकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा। डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट बोलता है हर ट्रांजैक्शन का एक सिक्के की तरह दो साइड होता है, रिसीविंग एस्पेक्ट होता है, गिविंग एस्पेक्ट होता है। जैसे अगर मैं बात करूं, ध्यान से देखिएगा, मैंने अभी तक जितना भी ट्रांजैक्शन लिया मैं सबके बारे में बात कर रहा हूं। फर्नीचर आपने खरीदा तो आपके लिए रिसीविंग क्या हो गया? Furniture. What is your giving aspect? Cash. Cash दिया होगा आपने, ठीक है, वेरी गुड। रेंट, रेंट आप कब देते हैं? जब आप सर्विस रिसीव करते हैं। तो यहां पे आपने जगह का बेनिफिट लिया है। What is your giving aspect here? Giving aspect cash. आपने बेनिफिट डिराइव किया, that is your receiving aspect. आपने सर्विस लिया, बदले में क्या दिया, राइट? रॉयल्टी, यहां पे आपने सर्विस दिया है तो this is your giving aspect. What is your receiving aspect? Cash. समझ गया? यहां पे आपने सर्विस प्रोवाइड किया है, ये गिविंग एस्पेक्ट हो गया, और जो आपने खरीदा है वो आपका रिसीविंग एस्पेक्ट हो गया। तो हर, हर ट्रांजैक्शन में, हर एक्सचेंज में एक रिसीविंग होगा, गिविंग होगा, तभी रिकॉर्डिंग का वो डेबिट क्रेडिट वाला कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, जो अपने जिसको डबल एंट्री बुक कीपिंग बोलते हैं, राइट।
परचेस किया आपने, what is your receiving aspect? Goods. क्या दिया? कैश। रेंट पे किया, मैंने समझा दिया था, बताओ what is your receiving aspect? Service. बदले में आपने क्या दिया? कैश। फर्नीचर खरीदा है, what is your receiving aspect? Furniture. What is your giving aspect? समझ गया मेरा बात? तो इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को यूज करके हम लोग डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट डेवलप किया, राइट? तो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट बोलता है every transaction has two aspects, one receiving aspect, another is giving aspect. And इसी लॉजिक से अपन एक इक्वेशन डिराइव किया है, asset equals to capital plus liabilities. इस इक्वेशन को हम लोग बोलते हैं accounting इक्वेशन। हालाँकि कैपिटल भी बिजनेस के लिए क्या है? लायबिलिटी है, पैसा देना ओनर को, Separate Entity. देखा है, एक कॉन्सेप्ट में दूसरा कॉन्सेप्ट का यूज हो रहा है, और ये लायबिलिटी किसी बाहर वाले का है, लेंडर का। This is a liability towards owner, this is liability towards external party, right? Okay, क्या मैं बोल सकता हूं हर एक रिसोर्स के पीछे किसी सोर्स का हाथ होता है? आज मेरे पास फोन है, राइट? चोरी का है क्या? सर हमने कमाया है, सर हमने लोन लिया है, तो फोन मेरे लिए Asset हो गया। कमाया है तो profit is the source, loan लिया है तो liability is the source, right? तो मैं बोल सकता हूं resource equals to source, source can be provided by the owner, it can be provided by the external party. अब मैं आपको ट्रांजैक्शन बोलूंगा, उसमें आपको ये इक्वेशन में बैठाना है, और जब जब आप इक्वेशन में बैठाएंगे देखिएगा दोनों साइड इक्वल होगा। यहीं से फिर हम लोग डेबिट क्रेडिट को डेवलप कर लेंगे।
क्लियर? सो डुअल एस्पेक्ट क्या बोलता है? एक रिसीविंग एस्पेक्ट होगा, एक गिविंग एस्पेक्ट। रिसीविंग मतलब आपको रिसोर्स मिला है, गिविंग मतलब कोई सोर्स होगा, कहां से मिला आपको। तो उसी से asset equals to capital plus liability बोल के हम लोग एक इक्वेशन डेवलप किया है। जैसे सपोज करो सबसे पहला ट्रांजैक्शन अगर मैं बोलूं cash introduced by owner rupees twenty के, सबसे पहला किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे? Accounting कर रहे हैं हम लोग, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे? बिजनेस। तो बिजनेस का यहां पे रिसीविंग क्या है? Cash twenty. Who has provided? Owner. हो गया बराबर? हाँ हो गया ना, बीस बीस कि नहीं हुआ? डन। चलो, टू बैंक लोन रुपीज फोर्टी के, इसी इक्वेशन को चेंज करना है। अब कैश कितना होगा? क्या रिसीव हुआ है बताओ? और कैश चालीस, तो कैश पहले कितना था, अब कितना हो जाएगा? सिक्सटी। पहले का जो सोर्स था वो ट्वेंटी एज इट इज पड़ा है, अब ये चालीस कौन दिया? लाइबिलिटी, बैंक लोन। समझ गया ना? हाँ या ना? क्लियर? ऊपर वाला इक्वेशन में चेंज करो। What have you received? Furniture. Who has given? No, I have used my another resource. अब की बार कोई सोर्स नहीं है, मैंने अपना ही एक रिसोर्स को यूज करके दूसरा रिसोर्स जनरेट किया, आया ना? तो मेरा कैश वाला रिसोर्स कितना होगा? सिक्सटी है, इसी को यूज करके ही फर्नीचर खरीदा है, फिफ्टी हो जाएगा।
ठीक है ना, पक्का समझ में आ रहा है? जरूरी नहीं है हमेशा हर एक रिसोर्स के पीछे किसी सोर्स का हाथ हो। ऐसा हो सकता है हम एक रिसोर्स बनाए, बदले में दूसरा रिसोर्स यूज कर लिया, सेम साइड में भी प्लस माइनस हो सकता है। तो सर हमको समझ में आ गया, ऐसा हो सकता है तब इक्वेशन सही होगा, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ना, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। Anything can happen. Same side increase decrease, other side no change, ये ऑपोजिट साइड इंक्रीज डिक्रीज। गुड्स मतलब इन्वेंट्री, ठीक है ना। लेटर ऑन हम लोग उसको परचेस बोलेंगे, बट अभी अपने उसको इन्वेंट्री बोलते हैं। तो इन्वेंट्री भी एक टाइप का रिसोर्स हो गया, गुड्स आया ना। सो फर्नीचर वाला रिसोर्स एज इट इज रहेगा, furniture and fittings F F. Inventory आ जाएगा कितना, हाँ हम्म, कैश, वेरी गुड, इसमें तो कोई चेंज नहीं है, पक्का। Another resource used to buy another resource, same side change है। Sold goods costing 6,000 for rupees 11,000 in cash. एकदम ध्यान से करना है। क्या फर्नीचर में, फर्नीचर फिटिंग्स में कोई चेंज होगा? इन्वेंट्री नया इन्वेंट्री कितना होगा? तुम्हारे पास दस हजार का इन्वेंट्री था, तुमने छह हजार का इन्वेंट्री बेच दिया है, चार हजार बचेगा ना। कितना में बेचा उससे फर्क नहीं पड़ता, हाँ है ना? कैश कितना आ जाएगा? ग्यारह, हाँ है ना? अब हुआ क्या, मेरा एक रिसोर्स छह हजार से कम हुआ, दूसरा रिसोर्स ग्यारह हजार से बढ़ा। तो रिसोर्स में बढ़ोतरी क्या इंडिकेट करता है? रिसोर्स जब बढ़ता है, what does it indicate? तुम पहले करोड़पति थी, अब तुम अरबपति बन गई। कैसे बनी? कमाया ना। एक सोर्स कम हुआ, दूसरा सोर्स ज्यादा से बढ़ रहा है, तो there is a growth in resource. Total asset में ग्रोथ हुआ है ना। Asset has increase by five thousand. Why? Because I have earned. कितना? पांच हजार। छह हजार का माल ग्यारह में बेचा तो प्रॉफिट कितना? ये प्रॉफिट का हकदार कौन होगा, कैपिटल की बैंक लोन? कैपिटल। तो कैपिटल कितना हो जाएगा? पच्चीस और बैंक लोन चालीस। देखो मिलाओ, हो रहा है सिक्सटी फाइव सिक्सटी फाइव। सबसे पहले हमको बताओ इन्वेंट्री कितना से कम होगा? छह हजार से। एक, एक रिसोर्स छह हजार से कम हो, दूसरा रिसोर्स कितने का आ गया? तो पांच हजार से रिसोर्स बढ़ गया ना, there is a growth आया ना। कितना से बढ़ा? फाइव थाउजेंड से इट हैज इंक्रीज्ड। प्रॉफिट है ना, किसको मिलेगा? ओनर को। कैपिटल बढ़ा देंगे। तो अब वो कैपिटल दिया था वो भी वो लेके जाएगा, प्लस पांच हजार प्रॉफिट भी वो लेके जाएगा, तो बिजनेस का लाइबिलिटी बढ़ के पच्चीस हो गया। कैपिटल मतलब बिजनेस का लाइबिलिटी ना। पेड सैलरीज एक हजार, बोलो। फर्नीचर फिटिंग्स में कोई चेंज नहीं है, इन्वेंट्री में भी कोई चेंज नहीं है, कैश फिफ्टी के हो जाएगा। अब खर्चा है ना, प्रॉफिट कौन लेके गया? ओनर, तो खर्चा कौन देगा? तो उसका कैपिटल गिर के कितना हो जाएगा? <coughs> वैसे भी तुमने चार हजार ही कमाया, पांच हजार नहीं कमाया, क्योंकि हजार का खर्चा है ना। <coughs> ठीक है, डेप्रिसिएशन हजार, बोलो। फर्नीचर रिसोर्स यूज कर लिया, इन्वेंट्री, कैश में कोई चेंज नहीं है, अगेन खर्चा। Got my point? Hmm, is it fine? अब इसी डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट को यूज करके हम लोग रूल्स बनाएंगे डेबिट एंड क्रेडिट का। रिसोर्स इंक्रीज होगा तो डेबिट, डिक्रीज होने से माइनस, वही तो किया ना, ऐड करता गया, कम होने से माइनस करता गया। लाइबिलिटी इंक्रीज होने से क्रेडिट, देखो अगर Asset बढ़ रहा है तो सोर्स भी बढ़ रहा है, दोनों साइड इक्वल करना है। यहां पे हम लोग एक्सपेंस इनकम डायरेक्टली कैपिटल में एडजस्ट कर दिया, लेकिन रियल लाइफ में तो ऐसा नहीं होगा। कस्टमर को माल बेचेंगे, दूसरा कस्टमर खड़ा है, भैया रुको हम पहले अपना प्रॉफिट निकाल लेते उसके बाद आपको बेचेंगे, ऐसे नहीं होता है, राइट। तो थ्रू आउट द ईयर आप रिकॉर्डिंग अलग आदमी करता है, धंधा कोई और संभालता है, तो रिकॉर्डिंग आप हर ट्रांजैक्शन के बाद नहीं कर पाएंगे। एक्सपेंस का भी यही रूल है और जो लाइबिलिटी का है इनकम का भी यही रूल होगा।
एक बार आप सारा एक्सपेंस को प्लस करते चलिए और इधर में इनकम को क्रेडिट करते चलिए, फिर दोनों को सेट ऑफ करके जो प्रॉफिट आएगा उसको कैपिटल में हम लोग लास्ट में ऐड करेंगे, राइट। इनकम प्लस हो रहा है ना, प्रॉफिट प्लस हुआ है, देखो क्रेडिट, और एक्सपेंस माइनस हुआ, डेबिट। क्लियर? हाँ, कैपिटल क्रेडिट है, कैपिटल में हम लोग इनकम प्लस किया, मतलब और क्रेडिट किया तब ना प्लस होगा, सेम साइन होने से तो प्लस होता है। और एक्सपेंस हम लोग माइनस किया कैपिटल से, तो ऑपोजिट साइन होगा तो ना माइनस करेंगे। तो इसी से हम लोग ये रूल डिराइव किया, expense income debit, income liability credit. अगर डिक्रीज होगा तो उल्टा, यहां डिक्रीज होगा तो उल्टा। Is it fine? हाँ, तो this is the rule that we have developed from this dual aspect concept. ठीक है, बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास फिर कंटिन्यू करेंगे आगे, आज के लिए इतना ही, right. Just give a reading to your book, तो उस you will find that lot of things have been covered. ठीक है, ओके।